नमस्कार, स्वागत है आप सभी दोस्तों का। मैं हूं Mukesh Jani. बादाम का चमत्कारी उपाय, हर काम में सफलता पाने के लिए बादाम का चमत्कारी उपाय। हाँ दोस्तों, ये है आज का विषय, ये है आज का सब्जेक्ट। पहले तो दोस्तों, आज जो भी भाई बहन का जन्मदिन है, सभी भाई बहनों को जन्मदिन की शुभकामना, शुभेच्छा। खुश रहे, प्रसन्न रहे, ईश्वर की कृपा दृष्टि आप सभी के ऊपर बनी रहे। दोस्तों, कड़ी मेहनत करने के बाद भी आपको सफलता नहीं मिलती है। आप हार्ड वर्क करते हैं फिर भी आपको सफलता नहीं मिलती है। दोस्तों, आज मैं आपको एक छोटा उपाय देता हूं। पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ ये उपाय आप करें, आपको हर काम में सफलता मिलेगी, मैं आपको गारंटी देता हूं। हाँ दोस्तों, सफलता पाने के लिए पहले तो आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा। हार्ड वर्क के साथ स्मार्ट वर्क करें, अपना एक गोल तय तय करें। बस गोल तय करने के बाद दिन रात लगे रहे आप, जब तक आपको सफलता ना मिले तब तक। दोस्तों, आप हार्ड वर्क भी करते हैं, स्मार्ट वर्क भी करते हैं, फिर भी आपको सफलता नहीं मिलती है। तो मैं आपको आज एक छोटा उपाय देता हूँ। श्रद्धा, विश्वास और आस्था जरूरी है। दोस्तों, हर दिन मैं ये आप बात बार बार दोहराता हूँ कि हर उपाय में श्रद्धा, आस्था और विश्वास जरूरी है। दोस्तों, अगर श्रद्धा नहीं है, विश्वास नहीं है, तो कोई उपाय का परिणाम नहीं मिलने वाला है। दोस्तों, आप में थोड़ी भी श्रद्धा है, इस ईश्वर के प्रति विश्वास है, तो ही आप ये उपाय करें। दोस्तों, बात से भटक जाने से पहले देख लेते हैं आज की समस्या और समस्या का उपाय। दोस्तों, कड़ी मेहनत करने के बाद आपको सफलता नहीं मिलती है, तो मैं आपको एक उपाय देता हूँ। बाजार में से आप एक सूखा नारियल ले आए, सूखा नारियल, श्रीफल।
नारियल के अंदर से गोला निकाल दीजिए। नारियल के अंदर से गोला निकाल दीजिए, संभल के तोड़ना, गोला टूट न जाए अंदर का। अब वो गोले में एक छेद बना के रख दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा एक इंच का छेद बनाना है चाकू से आपको, आसानी से छेद हो जाएगा अंदर। नौ बादाम लेनी है, नौ बादाम, ड्राई फ्रूट वाली बादाम नौ नंग पीस लेनी है बादाम को। अब बादाम में सौ ग्राम शक्कर का पाउडर, शक्कर का पाउडर सौ ग्राम बादाम के साथ आप मिक्स कर दे, अच्छी तरह से मिक्स कर दे। बाद में वो बादाम और शक्कर का पाउडर दोनों वो मिक्स जो तैयार किया है ना आपने, वो गोले में भर दे। नारियल के गोले में वो छेद से दबा दबा के अंदर भर दे। दोस्तों, इतना कर लेने के बाद आप वैसा बरगद का पेड़ ढूंढेंगे, बरगद का पेड़, वड़ वृक्ष, ऐसा बरगद का पेड़ ढूंढेंगे जहां इंसानों की आवाजाही कम हो, सुमसाम जगह हो, जो बरगद के पेड़ की कोई पूजा ना करता हो, वैसा पेड़ आपको ढूंढना है। वो गोले को आप वहां लेके जाइए। ये उपाय करेंगे आप रविवार के दिन, कोई भी रविवार के दिन सुबह में ये उपाय कर लेना है आपको। बरगद के पेड़ के नीचे जड़ के पास गड्ढा कीजिए, गड्ढे में वो गोला रख दीजिए, ऊपर मिट्टी दबा दीजिए। मिट्टी ऐसे दबानी है कि जो छेद आपने बनाया है ना, वो छेद खुला रहे, कीड़ी मकोड़ी अंदर से, चींटियाँ अंदर से वो ले जा सके, बादाम और शक्कर चींटी अंदर जा सके। छेद को ऊपर की साइड में, ज़मीन के ऊपर की साइड में खुला रखना है, बाकी पूरा नारियल का गोला आपको ज़मीन में दबा देना है। बस दोस्तों, इतना ही करना है आपको। अब दूसरे रविवार के दिन आप मिट्टी के बर्तन में थोड़ा दूध लेके जाएंगे, मिट्टी की छोटी कटोरी में, मिट्टी के बर्तन में थोड़ा दूध लेके जाएंगे। जिस बरगद के पेड़ के नीचे आपने वो दबाया है ना गोला, वहाँ वो बरगद की जड़ में आपको दूध अर्पित कर देना है। आपके काम की सफलता के लिए आपको प्रार्थना करनी है। आपका जो भी काम है जो काम में बाधाएं आती है तो वो बाधाएं दूर करने के लिए, वो काम में सफलता पाने के लिए आपको प्रार्थना करनी है। जो भी आपके इष्ट देव है, जो भी आपकी कुल देवी है, कुल देवता है, जिसको भी आप मानते हो, उन्हें प्रार्थना करनी है। हर रविवार के दिन दूध अर्पित करना है सुबह सुबह में, वो बरगद के पेड़ के जाके। बस दोस्तों, इतना करते जाए, काम की सभी बाधाएं दूर हो जाएगी, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। मगर जरूरी है श्रद्धा, विश्वास और आस्था। बस दोस्तों, आज इतना ही। वीडियो के अंत तक आप सभी मेरे साथ बने रहे, आप सभी का शुक्रिया। आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो के लिए एक लाइक हो जाए। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, पास में लगी बेल अवश्य दबाए ताकि मेरा आने वाले सभी वीडियोस आप तक पहुंचते रहे। दोस्तों, वीडियो को शेयर अवश्य करें। बस दोस्तों, आज इतना ही। धन्यवाद। वंदे मातरम।